Hello friends, welcome to HP Study Hub. आज दिनांक है 19 जनवरी, तो चलिए डिस्कस करते हैं 19 जनवरी के करंट अफेयर और Static GK के टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बट बिफोर we go, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले बात करेंगे उस क्वेश्चन की जो मैंने आपसे पूछा था 18 जनवरी 2021 को, जिसमें मैंने आपसे पूछा था कि रिपब्लिक डे परेड कौन से प्लेस पे हेल्ड की जाती है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों ने राइट आंसर इसका कमेंट किया था, लेकिन जो सबसे अच्छे कमेंट थे वो थे हिमांशु डोन के। इन्होंने लिखा है the Republic Day parade start from Rashtrapati Bhavan to India Gate. तो फ्रेंड्स, इन्होंने बताया है कि राष्ट्रपति भवन से लेके इंडिया गेट तक ये परेड हेल्ड की जाती है न्यू दिल्ली में। उसके बाद डोन नंबर वन का भी अच्छा कमेंट था, मनीषा कश्यप ने भी यहाँ पे इंडिया गेट और चेतना शर्मा ने भी यहाँ पे राइट आंसर इसका कमेंट किया है। तो फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन का भी आप कमेंट में आंसर जरूर करें और हो सके तो उस आंसर के बारे में अगर आप थोड़ा सा अगर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जानते हो तो वो भी हमारे साथ जरूर शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को। क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें आपसे पूछा गया है ice stupa, Swasthya portal and Prayas dashboard which were making news recently are the initiatives of which union ministry. Friends, हाल ही में न्यूज़ में थे आइस स्तूपा, स्वास्थ्य पोर्टल और प्रयास डैशबोर्ड, तो ये कौन सी यूनियन मिनिस्ट्री के इनिशिएटिव हैं? Okay, given option A the ministry of environment forest and climate change, option B the ministry of education, option C the ministry of tribal affairs, या फिर option D the ministry of health and family welfare. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, ये जो इनिशिएटिव्स हैं आइस स्तूपा, स्वास्थ्य पोर्टल और प्रयास, प्रयास डैशबोर्ड, ये है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के। Option C is the right answer. और ये न्यूज़ में इसलिए थे फ्रेंड्स क्योंकि हाल ही में तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर को मिला है इन तीनों इनिशिएटिव के लिए ई गवर्नेंस में बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए स्कोच, स्कोच चैलेंजर्स अवार्ड। तो इसलिए फ्रेंड्स ये आपका हाल ही में न्यूज़ में थे। और बात करूँ प्रयास डैशबोर्ड की, तो फ्रेंड्स इसके अंदर फ्रेंड्स डिजिटलाइज, डिजिटलाइज किया गया था स्कॉलरशिप, जो भी स्कॉलरशिप दी जाती है ट्राइबल्स, ट्राइबल अफेयर से रिलेटेड लोगों को। तो फ्रेंड्स उस प्रयास डैशबोर्ड जो था वो इससे रिलेटेड काम करता था ताकि किस तरह डिजिटलाइज, डिजिटलाइजेशन किया जा सके स्कॉलरशिप को। और बात करूँ आइस स्तूपा की, तो ये इनिशिएटिव था to solve the water problem in Ladakh region. काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, आप इसे याद रखिए। आइस स्तूपा था एक इनिशिएटिव था मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर का कि किस तरह सोल्व की जा सके water problem in Ladakh region. वहीं बात करूँ स्वास्थ्य पोर्टल की, तो ये फ्रेंड्स आपका इनिशिएटिव था ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्री का for health and nutrition status के लिए, कहाँ पे, ट्राइबल पॉपुलेशन में। तो काफ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये तीनों स्टेप थे ई गवर्नेंस के। इसी के लिए हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर को मिला है स्कॉच चैलेंजर्स अवार्ड, और ये जो अवार्ड है ये रिसीव किया है मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर यानी कि अर्जुन मुंडा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें आपसे पूछा गया है Nord Stream two pipeline which was making news recently pass through which sea. Friends Nord Stream two एक पाइपलाइन है जो हाल ही में न्यूज़ में है। ये कौन से सी के सी से आपके पास होती है? आपके गिवन ऑप्शन है Caspian Sea, option B Baltic Sea, option C Red Sea या फिर option D East China Sea. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ये आपकी पास होती है ऑप्शन बी बाल्टिक सी से। फ्रेंड्स यहाँ पे आप मैप के थ्रू देख सकते हैं, ये रहा आपका बाल्टिक सी। फ्रेंड्स ये वाला जो है आपका ये बाल्टिक सी है और बाल्टिक कंट्री कहा जाता है इस्टोनिया, लिथुआनिया और लिथुनिया को। आप इनका भी नाम याद रखिए, इन तीनों कंट्री को कहा जाता है बाल्टिक कंट्रियाँ क्योंकि ये बाल्टिक सी के पास हैं। तो ये जो पाइपलाइन है, इस पाइपलाइन का नाम है नॉर्डन स्ट्रीम टू। ये आपकी फ्रेंड्स जर्मनी के लुममिन से होकर रशिया तक जाएगी। ठीक है, ये आपकी पाइपलाइन प्रोजेक्ट है। इसी का ही फ्रेंड्स इसका जिक्र किया गया है। यहाँ पे आपको पूछा गया कि आपकी कौन से सी से होकर गुजरती है, तो ये आपकी आपको देख सकते हैं ये आपकी बाल्टिक सी से होकर गुजर रही है। तो इसकी जो फ्रेंड्स हाल ही में कंस्ट्रक्शन इसकी रुकी थी, लेकिन रिसेंटली है इसकी दोबारा से कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी गई है। यानी कि the German authorities provide immediate permission to resume work which will bring natural gas from Russia. तो फ्रेंड्स यहाँ पे रशिया जो है वो गैस सप्लाई करेगा जर्मनी को। तो इसका काम रुका हुआ था और फाइनली यहाँ पे जो है फ्रेंड्स इस काम को दोबारा से स्टार्ट कर दिया गया है। और only six percent of the pipeline is yet to be complete. अभी तक बात करूँ फ्रेंड्स तो इसका मात्र सिक्स परसेंट काम ही कंप्लीट हुआ था, लेकिन अब होप है कि जल्दी से जल्दी इस काम को कंप्लीट कर लिया जाएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे भी याद रखें। The next question, question number third, जिसमें आपसे पूछा गया है which country Mars digger probe name the Mole was declare dead recently. Friends कौन सी कंट्री का एक मिशन था जिसके तहत मार्स को डिगर करना था प्रोब के, प्रोब जिसका नाम था मोल के थ्रू, लेकिन रिसेंटली फ्रेंड्स उसका जो मिशन है वो आपका डेड डिक्लेयर कर दिया गया है उस कंट्री के साइंटिस्ट द्वारा। आपके गिवन ऑप्शन है चाइना, यूएई, यूएसए या फिर इसराइल। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन, ऑप्शन सी यूएसए। तो यूएसए इसका राइट आंसर होगा। यूएसए के फ्रेंड्स वो नासा है, नासा ने इस मिशन को लॉन्च किया था। नासा ने अपना इनसाइट मिशन लॉन्च किया था 5 मई 2018 को to study the deep interior of the planet Mars. लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जो मोल एक हीट प्रोब है जिसका काम था यहाँ पे मार्स की सतह के ऊपर लगभग 5 सेंटीमीटर खुदाई करना, लेकिन ये मात्र 0.3 सेंटीमीटर की खुदाई के बाद ही फ्रेंड्स यहाँ पे नासा के साइंटिस्ट ने इसको डिक्लेयर कर दिया है डेड। तो फ्रेंड्स अनफॉर्चुनेटली ये मिशन अब यहीं पे रुक गया है। हालाँकि यहाँ पे मोल हीट प्रोब को डेड डिक्लेयर किया है नासा के साइंटिस्टों ने, लेकिन इनका इनसाइट लैंडर अभी भी मार्स की सतह पे काम करेगा टिल 2022 तक।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर, जिसमें आपसे पूछा गया है the NASSCOM has partnered with which states AI mission to launch an innovation factories. तो फ्रेंड्स, नैसकॉम ने हाल ही में पार्टनरशिप की है कौन सी स्टेट के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मिशन के तहत, ताकि वो लॉन्च कर सके इनोवेशन फैक्ट्रीज उस स्टेट के अंदर। आपके given option A Tamil Nadu, option B Telangana, option C Kerala या फिर ऑप्शन डी कर्नाटका। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, नैसकॉम ने पार्टनरशिप की है विद ऑप्शन बी तेलंगाना के साथ, ताकि वो लॉन्च कर सके तेलंगाना के अंदर इनोवेशन फैक्ट्री। नैसकॉम आपका स्टैंड करता है national association for of software and service companies, और टी एम आपका आपका स्टैंड करता है Telangana artificial intelligence mission. Friends, इस जो मिशन का जो मेन एम होगा वो होगा to recognise and promote innovation artificial intelligence solution for challenge in agriculture sector. तो एग्रीकल्चर सेक्टर में जो भी प्रॉब्लम है उनको उनमें, उनमें जो सोल्यूशन लाएगा उस उसकी एम को प्रमोट करना। फ्रेंड्स, अगर कोई कंपनी या कोई स्टार्टअप इंस्टीट्यूशन अगर यहाँ पे कोई सोल्यूशन लाता है एग्रीकल्चर सेक्टर में तो वो जीत सकता है एक लाख रुपए भी। तो उसकी भी यहाँ पे एक लाख रुपए प्राइस देने की भी यहाँ पे बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसमें आपसे पूछा है Indian army has developed India first indigenous nine M M machine pistol along with which among the following organisation. तो फ्रेंड्स, इंडियन आर्मी ने फर्स्ट टाइम डेवलप की है इंडिजीनियस एक पिस्टल जिसका नाम है नाइन एम एम मशीन। तो आपने मुझे बताना है कौन से ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर इंडियन आर्मी ने आपकी डेवलप की है। आपके ऑप्शन है D R D O, H A L, Mahindra या टाटा एडवांस सिस्टम। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है option option A D R D O. तो डी आर डी ओ यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर तैयार की है इंडियन आर्मी ने first time indigenous nine M M machine pistol. This was inform by the, और इसके अनाउंसमेंट की है डिफेंस मिनिस्ट्री ने चौदह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा क्वेश्चन ये रहा, आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि डी आर डी ओ कब सेटअप किया गया था और इसके प्रेजेंट में चेयरमैन कौन है और ये आपका किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करता है। ठीक है, ये तीन क्वेश्चन आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताने हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें जिसमें आपसे पूछा गया है, यहाँ पे आपको दो स्टेटमेंट दी गई हैं about joint state public service commission. आपने मुझे बताना है इन दोनों स्टेटमेंट से कौन सी स्टेटमेंट ठीक होगी, या फिर दोनों गलत होगी, या फिर दोनों ही ठीक होंगी। ऑप्शन स्टेटमेंट वन बोलती है the joint state public service commission जो है एक कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है। स्टेटमेंट टू बोलती है कि joint state public service commission के जितने भी मेंबर होते हैं वो अपॉइंट किए जाते हैं बाय दी प्रेसिडेंट. तो आपके यहाँ पे रहे गिवन ऑप्शन, और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option option B. Only two statement यहाँ पे फ्रेंड्स आपकी करेक्ट है, स्टेटमेंट वन आपकी बिल्कुल इनकरेक्ट है। चलिए देखते हैं स्टेटमेंट वन में क्या होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, बात करूं joint state public service commission की, तो इसका हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर डायरेक्टली बात नहीं की गई है। इनडायरेक्टली यहाँ पे पार्लियामेंट जो है एक एक्ट बना के जो है ये जो joint state public service commission setup कर सकती है फॉर टू और मोर स्टेट्स में। वहीं बात करूँ यूपीएससी और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की, इसकी फ्रेंड्स डायरेक्टली बात की गई है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, तो इसलिए फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट होगी क्योंकि इसका कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कोई डायरेक्ट जिक्र नहीं किया गया है। लेकिन हाँ, पार्लियामेंट बाय एक्ट के through joint state public service commission setup कर सकती है टू और मोर स्टेट्स में। वहीं बात करूँ सेकंड स्टेटमेंट की, बिल्कुल करेक्ट है। इसके जो चेयरमैन होते हैं और मेंबर्स होते हैं, यानी कि joint service public service commission के जो मेंबर होते हैं, चेयरमैन होते हैं, वो अपॉइंट किए जाते हैं by the president of India. और ये जो ऑफिस होल्ड कर सकते हैं वो कर सकते हैं सिक्स साल के लिए, और जब तक तब तक जब तक कि इनकी एज सिक्सटी टू ईयर्स तक कंप्लीट ना हो जाए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप इसे याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें आपसे पूछा गया है the international rice research institute is located in. आपके गिवन ऑप्शन है थाईलैंड, मलेशिया, फिलीपींस या फिर इंडोनेशिया। तो इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे लोकेट है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, फिलीपींस। फिलीपींस में इसका राइट जो होगा इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट के हेडक्वार्टर देखने को मिलेंगे, लोकेशन देखने को मिलेगी। फिलीपींस की कैपिटल है मनीला में, थाईलैंड की कैपिटल है बैंकॉक में, मलेशिया की कैपिटल है कुआलालंपुर में और इंडोनेशिया की कैपिटल है जकार्ता में। The next question, question number eight, जिसमें आपसे पूछा गया है which temple has been named as the cleanest iconic place in India under the Swachhata Hi Seva programme. Friends, आपने मुझे उस टेम्पल का नाम बताना है जो कि स्वच्छता ही सेवा के अंदर क्लीनेस्ट आइकॉनिक प्लेस बना था इंडिया का। आपके ऑप्शन है Vaishno Devi temple, Tirupati Tirupati temple, golden temple या फिर मीनाक्षी टेम्पल। तो इसका राइट आंसर होगा option option D, Meenakshi temple. तो Meenakshi temple in Tamil Nadu Madurai has been named the cleanest iconic place in India under the Swachhata Hi Seva programme. The next question, question number nine, जिसमें आपसे पूछा गया है Minjar fair is the important fair celebrated in Chamba district, what does Minjar represent for. तो मिंजर फेयर जो है फ्रेंड्स आपका डिस्ट्रिक्ट चंबा में सेलिब्रेट किया जाता है। तो मिंजर का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? आपके given option lotus flowers, wheat flowers, local customs या फिर मेज फ्लावर्स। तो इसका जो राइट आंसर होता है मिंजर आपका रिप्रेजेंट करता है मेज फ्लावर्स को। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप इसे याद रखें। तो next question, question number ten और आज के last question, largest mint in India is at. आपके गिवन ऑप्शन है मुंबई, हैदराबाद, नोएडा या कोलकाता। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है तो लार्जेस्ट मिंट, यानी कि मिंट का मतलब फ्रेंड्स यहाँ पे कॉइन जो बनते हैं, ठीक है, कॉइन बनाने की फैक्ट्री सबसे बड़ी इंडिया में कहाँ पे है? आपके ऑप्शन है मुंबई, हैदराबाद, नोएडा या कोलकाता। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, कोलकाता में। तो फ्रेंड्स बात करूँ the largest mint in India is Kolkata mint और government of India operate four mints in the country for the production of coins and they are at, और टोटल फोर ही हमारे यहाँ पे मिंट्स हैं जो कि ऑपरेट की जाती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा ताकि प्रोडक्शन की जा सके कॉइन्स की। वो है आपकी हैदराबाद तेलंगाना में, मुंबई महाराष्ट्र में, कोलकाता वेस्ट बंगाल में और नोएडा उत्तर प्रदेश में। और इसमें जो सबसे बड़ी है वो है कोलकाता वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल की प्रेजेंट में जो सीएम है वो ममता बनर्जी, आप भी इनका नाम भी याद रखें। तो फ्रेंड्स आज के इस लेक्चर में हमने top ten important question discuss कर लिए हैं। जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे हैं उनका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर।